नशा करना है तो मेहनत का करो ना, बीमारी भी आपको कामयाबी सी लगेगी। सो दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वाटा है, ये आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है। नशे की आदत छोटे बच्चों में इस कदर बढ़ती चली जा रही है कि मानो ये उनकी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया हो। आज की डेट में जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं अपने आप को बड़े लड़कों से कंपेयर करना स्टार्ट कर देते हैं और उनकी हैबिट को अडॉप्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे कि वो स्मोकिंग ड्रिंकिंग को उनका एक बहुत डिफरेंट स्टाइल मानते हैं। अगर कोई बच्चा इस तरीके की चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा है तो समझ लो वो अपने आप को सोच रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया हूँ। आजकल बच्चों में नशे की लत इतनी बढ़ती जा रही है, सिगरेट पीना, ड्रिंक करना तो जैसे आम बात सी हो गई हो। स्थिति इतनी ज़्यादा गंभीर हो गई है कि हीरोइन, ड्रग्स, कोकीन जैसी चीज़ें छोटे छोटे बच्चों की गिरफ्त में बहुत आसानी से आ रहे हैं और कुछ लोग इसके अंदर इस कदर इन्वॉल्व हैं कि वो छोटे बच्चों को ये चीज़ें पहुंचा रहे हैं जिससे कि उनका करियर ख़राब हो सके। उनका हेल्थ पे तो इम्पैक्ट पड़ता ही है, पर साथ ही साथ उनका करियर पूरा बर्बाद हो जाता है। सो दोस्तों, घबराइएगा मत, मैं आपका होस्ट रोहित कुमार वैश्य आपके सामने कुछ ऐसे पॉइंट्स को पेश करने वाला हूं जिससे कि आप ना चाहते हुए, ना छुपाते हुए, ना जानते हुए भी अगर ये कुछ पॉइंट्स ऑब्जर्व करेंगे अपने बच्चों के अंदर तो आप बहुत आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं, आप बहुत आसानी से देख सकते हैं कि वो बच्चा नशे की गिरफ्त में है या नहीं। अगर ये कुछ पॉइंट्स आपके बच्चे के अंदर दिखाई दे रहे हैं तो तुरंत आप अलर्ट हो जाइए, क्योंकि आपका बच्चा खतरे में है। सो दोस्तों, सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है च्युइंगम और टॉफ़ी। अगर आपके बच्चे के पॉकेट में, बैग में च्युइंगम और टॉफ़ी काफ़ी ज़्यादा निकल रही है तो उसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि बच्चा आपसे स्मोकिंग की हैबिट को छुपाने की कोशिश कर रहा है, स्मोकिंग करने के बाद जो स्मेल आती है उसको कवर करने की कोशिश कर रहा है, इस वजह से वो टॉफी टॉफ़ी और च्युइंगम का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है। सेकेंड पॉइंट, माचिस और लाइटर। अगर आपके बच्चे के बैग, पॉकेट या कहीं भी माचिस और लाइटर निकलता है तो आप अलर्ट हो जाइए कि वो इसके गिरफ्त में आ गया है। Third point which is very very important, rolling paper. आज की डेट में सभी पान मसाला की शॉप पे रोलिंग पेपर बहुत इजी तरीके से मिल जाता है और इवन जो शॉपकीपर होता है वो भी एज ना देख करके रोलिंग पेपर देता है, जिसके अंदर बच्चे बहुत ज़्यादा खतरनाक पदार्थ को ले रोल करके पीते हैं। फोर्थ पॉइंट, ज़्यादा पैसा खर्च करना। अगर बच्चा आपका बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रहा है तो समझ लीजिए कि वो इसकी गिरफ्त में बहुत अच्छे तरीके से आ गया है। फिफ्थ पॉइंट, आंखें लाल और छोटी होना। अगर आपका बच्चा नशे की किसी भी आदत में है तो समझ लीजिए उसकी आईज को देख करके आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये बहुत अच्छे तरीके से नशे की गिरफ्त में है या नहीं। सिक्स्थ पॉइंट, आई ड्रॉप। अगर आपका बच्चा आई ड्रॉप का यूज़ कर रहा है, आई ड्रॉप भी अगर उसके बैग में या पॉकेट में मिलती है तो समझ लीजिए वो अपनी आंखों को छुपाने की कोशिश कर रहा है कि वो एक खतरनाक नशे की गिरफ्त में है। सेवन पॉइंट, हद से ज़्यादा वेट का लॉस होना। वेट का लॉस उन्हीं बच्चों का होता है जो इन तरीके की आदत को ऑब्जर्व कर लेते हैं। एट पॉइंट, अकेले रहने की आदत। अगर आपका बच्चा कमरे में आपके जाने से उसको प्रॉब्लम होती है तो समझ लीजिए वो किसी ना किसी चीज़ को ले रहा है, वो बहुत अच्छे तरीके से इन चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा है जिससे कि उसकी लाइफ ख़राब हो सकती है। ज़्यादा भूख लगना, अगर आपके बच्चों को अननेसेसरी भूख भी लग रही है, अच्छा खाना देने के बाद भी वो एकदम से अगर सपोज रेगुलर बेसिस पे पाँच ब्रेड्स को ले रहा है और, और सडनली वो नाइन टेन ब्रेड्स को लेता है तो समझ लीजिए वो भी इसी गिरफ्त में आ गया है। सो दोस्तों, आप घबराइएगा मत, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल सकते हैं अगर इसके बारे में आपको और ज़्यादा जानकारी। सो दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि वो भी इन चीज़ों को फॉलो कर सकें। Thank you so much.